Hello students, today I have brought some tricks on ray optics for you all. Optics. <clears throat> Let's see. In optics, first of all, sign convention में ज़्यादातर बच्चों को दिक्कत। तो साइन कन्वेंशन कि मान लीजिए ये आपका, ठीक है, और लाइट इस हिस्से को छोड़कर जा रही है, ऐसा हो रहा है कि लाइट यहाँ पर टकरा रही है। अब ये जो साइन कन्वेंशन की ट्रिक है ये आपको कब अप्लाई करनी है ये याद रखिए, ये आपको अप्लाई करनी है जस्ट बिफोर द रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन। समझ रहे? रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन के जस्ट पहले आपको अप्लाई करनी है। तो जब रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन के जस्ट पहले आपको अप्लाई करनी है ट्रिक, तो जरा देखिए लाइट इस हिस्से को छोड़कर जा रही है। अब मान लीजिए कि आपके पास एक set of amount of money है और वो मनी आपको छोड़कर चला जाए, पैसा किसी के पास से जाता है तो कैसा फील होता है? नेगेटिव फील होता है ना। तो यहाँ पर लाइट इस हिस्से को छोड़कर जा रही है, कैसा लगेगा? नेगेटिव। ये वाला एक्सेस कैसा हो गया? नेगेटिव। क्या लग रहा है? ऐसा लग रहा है कि इस हिस्से में चली जाएगी, तो ये क्या हो जाएगा थोड़ी देर के लिए। वो बात अलग है कि रिफ्लेक्शन होने के बाद लाइट इसी हिस्से में वापस आ जाती है, हम आफ्टर रिफ्लेक्शन की बात नहीं कर रहे हैं इसीलिए। तो ये क्या हो गया? पॉजिटिव। इसके ऊपर क्या हो जाएगा हमारे पास? पॉजिटिव। के नीचे क्या हो जाएगा? नेगेटिव। यही देख लीजिए, अगर दूसरे कंसर्न से देख, दूसरी साइड से, हमने कहा नहीं सर हमारा मिरर तो ऐसा रखा है ना, तो लाइट कैसे आएगी? लाइट इस तरीके से आएगी। अब कौन सा हिस्सा ये छोड़ रही है? नेगेटिव। किस हिस्से में ये जा रही है? इस हिस्से। तो ये हिस्सा कैसा हो जाएगा? पॉजिटिव। समझ में आ गई बात? ऊपर वाला हिस्सा अभी भी पॉजिटिव रहेगा, नीचे वाला हिस्सा। तो ये है साइन कन्वेंशन। मिरर में भी यही लगेगा और लेंस में भी यही लगेगा। अब बात आ जाती है हमारे पास <clears throat> फोकल लेंथ। तो मिरर का फोकल लेंथ होता है one upon F is equals to one upon V plus one upon.
एंड मैग्निफिकेशन minus V upon, is it clear? ना मिरर का फोकल लेंथ और मैग्निफिकेशन ये है। फोकल लेंथ का डेरिवेशन है, होता है इसका, वो देख लेते हैं कैसे होता है। बहुत आसान सा तरीका मैं आपको बताऊंगा फोकल लेंथ के डेरिवेशन का, है ना, बहुत सिंपल सा इजी सा। कि इस टाइप का मिरर है आपके पास, देखिए, और यूं हमने इसे लाइन ड्रॉ कर दी, तो ये हो जाएगा हमारे पास ऑब्जेक्ट, ये हो जाएगी हमारे पास इमेज, ये हो जाएगा हमारे पास centre of object, image and centre of curvature. ये क्या हो जाएगा अल्फा, ये हो जाएगा beta and this will be gamma. यहाँ पर आ गया हमारे पास पॉइंट ए और ये हो गया पॉइंट पी, ये हो जाएगा आई, ये हो जाएगा आर। जरा ट्राइंगल ले लेते हैं, दो ट्राइंगल ले लेते हैं। कौन से दो ट्राइंगल ले लेते हैं? एक ट्राइंगल हो गया हमारे पास आई और एक ट्राइंगल हो गया हमारे पास ए सी ओ। हमें पता है कि the sum of two internal angle is equals to the external angle. Point object लिया है इसलिए ये ओ और आई पॉइंट इमेजेस। ACI में देखिए इंटरनल एंगल कौन है, गामा और आर इंटरनल एंगल है कि नहीं, तो gamma plus R is equals to beta. ACO में देखिए alpha plus I is equals हो जाएगा। यहां से आर की वैल्यू निकालें बीटा माइनस गामा, यहां से आई की वैल्यू निकालें गामा माइनस आई। इन दोनों को क्या कर सकते हैं हम, इक्वेट कर सकते हैं। इन दोनों को क्या कर सकते हैं, इक्वेट कर सकते हैं। जरा इक्वेट कर लेते हैं। तो गामा आ, क्यों इक्वेट करेंगे, क्योंकि I equals to R, law of reflection होता है, हमने पढ़ा है। तो क्या हो जाएगा, beta minus gamma is equals to gamma minus. तो इक्वेशन बनेगी हमारे पास, वो इक्वेशन फाइनली हमारे पास बन जाएगी two gamma is equals to beta plus alpha हो जाएगा यहाँ तक। आगे समझिए <clears throat> कॉन्सेप्ट क्या कहता है। आगे ये कहता है कि if sine theta is small then it is equals to theta and it is also equals to tan theta.
मतलब ये जो अल्फा बीटा गामा है ये बहुत छोटे छोटे एंगल्स हैं, तो इनकी जगह हम टेन थीटा ले सकते हैं। तो अगर हम टेन अल्फा की बात करें तो जरा टेन अल्फा देखिए क्या होगा। टेन अल्फा होगा A P upon P O, whereas A P will remain A P, और पी ओ की जरा वैल्यू देखते हैं क्या है। तो पी ओ तो यू है ना, और लाइट इस हिस्से को छोड़कर जा रही है, तो लाइट इस हिस्से को छोड़कर जा रही है तो ये नेगेटिव हो जाएगा, हो जाएगा नेगेटिव कि नहीं हो जाएगा। और पी ओ क्या है, यू है, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, माइनस यू। टेन बीटा क्या हो जाएगा, AP upon PC. PC क्या है, एपी माइनस आर, ये आर है ना, है ना, और ये क्या है, वी है। टेन बीटा, टेन बीटा की वैल्यू, टेन गामा की वैल्यू क्या हो, और sorry this will be tan gamma and this will be tan tan beta की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे पास, टेन बीटा की वैल्यू हो जाएगी एपी अपॉन पी आई, और पी आई क्या है, एपी अपॉन माइनस वी। देखिए सारी इक्वेशंस आ गई समझ, ये आ गया, सब्स्टिट्यूट कर दीजिए इस जगह टू इंटू गामा, गामा की वैल्यू क्या है, AP upon minus R. Beta, beta की वैल्यू क्या है, AP upon minus V. Alpha, alpha की वैल्यू क्या है, AP upon minus AP, AP AP cancel, minus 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 cancel, two upon R equals to one upon V plus one upon, ठीक हो जाएगा, one upon F is equals to one upon V plus one upon, this will be the, ये है फाइनल डेरिवेटिव, देख लीजिए।
अब मैग्निफिकेशन में एक ट्रिक और बनती है आगे, हम जानते हैं क्या कि मैग्निफिकेशन हमें पता होता है कि माइनस वी अपॉन यू। देखिए यहीं पर मैग्निफिकेशन का एक फॉर्मूला होता है F upon F minus V, और दूसरा होता है एफ माइनस वी अपॉन। ये दोनों फॉर्मूले सीबीएसई बोर्ड में एज अ डेरिवेशन भी पूछे, समझ रहे? सीबीएसई बोर्ड में ये दोनों फॉर्मूले एज अ डेरिवेशन भी पूछे। तो नेक्स्ट वीडियो में हम वो फॉर्मूले।